Hello friends, welcome to my YouTube channel Tech For You. और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Oppo के मोबाइल में हम Call Forwarding कैसे चालू करें, Oppo के फ़ोन में Call Forwarding कैसे अनेबल करें। जानने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में डायलर पैड जो होता है, जहाँ से आप किसी को कॉल करते हो, उसे ओपन करना है। आपको ऐसा पेज मिलेगा, ऊपर आपको मिलेगी यहाँ पे 3 डॉट, आपको इस पर टच करना है। आपको मिलेगा सेटिंग्स। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है, आपको ऐसा पेज मिल जाएगा। आपको मिलेगा यहाँ पे कॉलिंग अकाउंट। कॉलिंग अकाउंट वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है। आपको मिलेगा ऑपरेटर रिलेटेड सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा दूसरे नंबर पे Call Forwarding. Call Forwarding को चालू करिए, यहाँ पे इसे क्लिक करें। अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहे हैं तो आपको नेटवर्क वाले एरिया में जाना है, सिम को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे नेटवर्क को थोड़ा सा वेट लेने देना है यहाँ, और यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि नेटवर्क नहीं आ रहे हैं तब तक ये चालू नहीं होएगा। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं इसका। तो ये चालू हो चुका है। आपको मिलेगा ऑलवेज फॉरवर्ड, इस पर आइए। इस पर आने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे अनेबल करने के लिए, सबसे पहले इसे अनेबल करें। नंबर एंटर करिए, मैं करता हूँ यहाँ दूसरा वाला नंबर 9870592813। तो वो नंबर हमारा हो चुका है। राइट वाले ऑप्शन पे टच करते हैं, राइट वाले ऑप्शन पे फिर से टच करते हैं और यहाँ पे हमारा जो Call Forwarding है वो अनेबल हो जाएगा। बस अपने नेटवर्क का ध्यान रखिएगा। शायद आपका Call Forwarding अनेबल हो गया होगा इस तरीके से। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।